नमस्कार, फिर से एक बार स्वागत Desi Bharat पर आपका। मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट धर्म दुबे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय लंदन में कई फिल्मों की शूटिंग हो रही है यशी फिल्म्स के बैनर तले अभय सिन्हा जी के नेतृत्व में, और सुपरस्टार Kajal Raghwani भी इस समय लंदन में ही हैं। एक नहीं बल्कि तीन से चार फिल्मों की शूटिंग में वे व्यस्त हैं। खुद से जुड़ी अपडेट लगातार इंस्टाग्राम अकाउंट पर डालती ही रहती हैं और क्या कुछ उनके दिल में चलता है ये भी हमेशा ही सोशल मीडिया के जरिए अपने फैंस से अपने लोगों तक पहुंचाते रहती हैं। Kajal Raghwani आजकल बहुत ज़्यादा सुनी जा रही हैं, देखी जा रही हैं। वजह क्या है ये आप भी जानते हैं। फिलहाल आज Kajal Raghwani को लेकर स्पेशली मैं इसलिए ये वीडियो बना रहा हूं क्योंकि सबसे पहले बताऊं कि Kajal Raghwani बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही हैं। ये देखिए, कुछ देर पहले ही Kajal Raghwani ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर ये इस एक तस्वीर को शेयर किया है। बहुत ज़्यादा खुश लग रही हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही हैं। लेकिन Kajal Raghwani ने ऐसा क्या लिख दिया है कैप्शन में कि कहीं ना कहीं ये एक न्यूज़ का विषय बन गया। Kajal Raghwani ने इस तस्वीर के साथ कैप्शन में लिखा है, इश्क है या कुछ और ये पता नहीं, इश्क है या कुछ और ये पता नहीं, पर जो तुमसे है किसी और से नहीं। इश्क है या कुछ और ये पता नहीं, पर जो तुमसे है किसी और से नहीं। मैं जानता हूं कि इस तरह की छोटी-मोटी जो शायरियां हैं, चीज़ें हैं, लोग ऐवें लिख देते हैं, लेकिन Kajal Raghwani जी आप सुपरस्टार हैं और आप पर सभी की नज़रें टिकी होती हैं, आपसे बहुत ज़्यादा लोग प्यार करते हैं, आपके दर्शक एक बहुत बड़ी, अ, संख्या में हैं। तो चूंकि आप सेलिब्रिटी भी हैं इसलिए आप जो कुछ भी लिखेंगे हम उसका मतलब निकालते हैं और इसका मतलब क्या है ये मेरी समझ नहीं आ रहा। लेकिन जिस तरीके से आपने लिखा है इश्क है या कुछ और ये पता नहीं, पर जो तुमसे है किसी और से नहीं, किस के लिए लिखा है आपने ये तो आप ही जानती हैं, लेकिन जब आप हंसती हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है। अच्छा, खास बात यह है दोस्तों कि Kajal Raghwani के इस पोस्ट पर सुपर खलनायक जो आजकल एक बहुत बड़े डायरेक्टर के तौर पर भी उभरे हैं, जी हाँ, मैं यहां बात कर रहा हूं अवधेश मिश्रा सर की। अवधेश मिश्रा सर भी इस वक्त लंदन में हैं और अवधेश मिश्रा सर ने जो है Kajal Raghwani की पोस्ट पे देखिए क्या लिखा है। Kajal Raghwani की पोस्ट पे अवधेश मिश्रा सर ने लिखा है गॉड ब्लेस you, भगवान आप पर आशीर्वाद बनाए रखें। अवधेश मिश्रा सर का आशीर्वाद जो है Kajal Raghwani को मिल गया है। अब अवधेश मिश्रा क्या इस शायरी के पीछे की असलियत जानते हैं? पहला सवाल तो यही बनता है, और नहीं भी तो भी अवधेश मिश्रा सर ने गॉड ब्लेस you कह दिया है, मतलब कहीं ना कहीं बात जो है बड़ी प्यारी सी है। खैर, मिला जुला कर हम तो बस इतना कहेंगे कि Kajal Raghwani जी आप बहुत खूबसूरत हैं, बहुत अच्छा काम करती हैं और लगातार आप इसी तरीके से काम करती रहें और खुश रहें, जिसके भी साथ रहें। God bless you. Thank you very much. दोस्तों, कुछ कहना चाह रहे हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इस तरह की खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार।